साथ्वियों, राम मंदिर के निर्मान की ये प्रक्रिया राष्ट को जोडने का उपक्रम है, ये महोत्सम है विश्वास को विद्नेमान से जोडने का, नर को नारायन से जोडने का, लोक को आस्था से जोडने का, बर्तमान को अतीच से जोडने का, और स्वा को संसकार से जोडने का, आज के इस एतिहासिक पल, यूगों यूगों तक, बिग दिगंत तक, भारत की किर्थि प्रता का फैराते रहेंगे, आज का ये दिन, करोडो राम भक्तों के संकल्प की, सत्यता का प्रमान है, आज का ये दिन, सत्य, अहिंसा, आस्था, और बलिदान को, न्याय प्रिय भारत की, एक अनुपम भेंट है, कोरोना से बनी स्थित्यों के कारण, भूमी पुजन का एक कारकाम, अनेक मरियादाओं के बीच हो रहा है, स्री राम के काम में, मरियादा का, जैसा उदाहरन प्रस्तुत किया जाना चाहिए, देश ने वैसा ही उदाहरन प्रस्तुत किया है, इसी मरियादा का अनुभाव, हमने तब भी किया था, जम्मानिविय सर्वोच्चे न्यायले ने, अपना अइतिहासिक फैसला सुनाया था, हमने तब भी देखा था, कि कैसे सभी देश समाचियों ने, शांती के साथ, सभी की भावनाओं का ध्यान रखते हुए, व्यवहार किया था, आज भी, हम हर तरफ, वही मर्यादा देख रहे हैं, साथियों, इस मंदिर के साथ, सिर्फ नया इतिहासि नहीं रचा जा रहा है, बलकि, इतिहास खुद को दोहरा भी रहा है, जिस तरह, गिलहरी से लेकर वानर, और केवड से लेकर वनवासी बंधों को, भगवान राम के विजय का माध्यम बनने का सवभाग्य मिला, जिस तरह, छोटे-छोटे ग्वालों ने भगवान स्री क्रश्ट द्वारा गोवर्धन परवर्थ उठाने में बड़ी भुमी का निभाई, जिस तरह, मावडे, छट्रपती वीर सिवाजी की स्वराज स्थापना के निमित बने, जिस तरह, गरीब, पिछडे, विदेशी आकरांतों के साथ लराई में, महराजा सुहल देव के संबल बने, जिस तरह, दलीतों, पिछडों, आदिवासियों, समात के हर्ग बर्ग ने, आज़ादी की लड़ाई में, गांदी जी को सहयोग दिया, उसी तरह, आज, देश भर के लोगों के सहयोग से, राम मंदिर निर्मान का, ये पुन्यकार्य प्रारंब हुआ है, हम जानते हैं, जैसे पत्थरों पर स्री राम लिखकर, पत्थरों पर स्री राम लिखकर, राम सेतु बनाया गया, वैसे ही, घर घर से, गाउं गाउं से, सद्धा पुर्वग पुजीश शिलाएं, यहां उर्जा का श्रोत बन गई है, देश भर के धामों, और मंदिरों से लाई गई मिट्टी, और नदियों का पवित्र जल, वहां के लोगों की, वहां के संस्कृति और वहां की भावनाएं, आज यहां की एक अमोग शक्ति बन गई है, वाकई, वाकई, यह न भूतो न भविश्यती है, भारत की आस्था, भारत के लोगों की सामुईता, और इस सामुईताई की अमोग शक्ति पुरी दुनिया के लिए अध्ययन का विशय है, शोध का विशय है. कि अरेश आस्था, प collecting जिया है, रहा है मोगगाईं की आस्था पास्था, भारत की बन गई रविश्यती है,